दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, लालू यादव को सीबीआई कोर्ट ने सुनाई पाँच साल की सजा, लगाया साठ लाख का जुर्माना। जी हाँ, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को चारा घोटाला के डोरंडा कोषागार से एक करोड़ की अवैध निकासी के मामले में पाँच साल की सजा सुनाई गई है। सीबीआई कोर्ट के रांची के विशेष जज एस के शशि ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सजा सुनाई। साथ ही लालू प्रसाद पर साठ लाख का जुर्माना भी लगाया गया है। इस मामले में दोषी पाए गए अन्य सैंतीस लोगों को भी सजा सुनाई गई है। जानकारी के लिए बता दें कि लालू प्रसाद समेत अड़तीस अन्य आरोपियों को 15 फरवरी को दोषी करार दिया गया था। इसके बाद लालू प्रसाद को जेल भेज दिया गया था। बेहतर इलाज के लिए लालू प्रसाद को जेल प्रशासन ने रिम्स भेज दिया गया था। लालू प्रसाद रिम्स से ही ऑनलाइन कोर्ट से जुड़े थे। अगली बड़ी खबर, सजा के खिलाफ हाईकोर्ट जाएंगे तेजस्वी यादव, लालू ने कहा लड़ा हूं लड़ता रहूंगा। जी हाँ, चारा घोटाले से जुड़े डोरंडा ट्रेजेडी केस में लालू यादव को रांची स्थित सीबीआई के विशेष अदालत ने पाँच साल की सजा सुनाई है और साथ में साठ लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है। लालू यादव की सजा को लेकर राजद नेता तेजस्वी यादव ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। तेजस्वी ने कहा कि ये कोई अंतिम फैसला नहीं है, हम लोग इसको लेकर हाईकोर्ट जाएंगे। पांचवें मामले में सजा सुनाई गई है, किसी को चार किसी को तीन साल की सजा सुनाई गई है। तेजस्वी यादव ने कहा कि चारा घोटाले के बाद कई घोटाला हो चुके हैं, लेकिन अब सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स कहाँ है? क्या देश में एक ही घोटाला है, एक ही नेता है? क्या सीबीआई विजय माल्या, नीरव मोदी जैसे लोगों को भूल गई है? साथ ही तेजस्वी ने कहा कि चारा घोटाले की जांच का आदेश दिया और जिसने जांच का आदेश दिया है उसे ही जेल भेज दिया गया है। बिहार में इतने बड़े घोटाला हुआ है, सिरजल घोटालों को भूल गए सभी, उसका रिकवरी कौन कराएगा? वो भी तो ट्रेजेडी का मामला था। मुख्यमंत्री के जानकारी है तो उन पर क्यों नहीं कार्रवाई हुई? और लालू यादव चारा घोटाले ने ही आदेश दिया और सजा उन्हें ही, लेकिन कोई बात नहीं। लालू जी ने जाते जाते कहा है ना झुके हैं ना झुकेंगे। यहाँ जो अस्सी घोटाला करके बैठा है उस पर कोई कार्रवाई नहीं और बार बार एक ही आदमी को सजा सुनाई जा रही है। अगली बड़ी खबर, लालू को सजा के बाद पप्पू यादव का उमड़ा प्रेम, बोले परिवार भी अपना नहीं हुआ। जी हाँ, चारा घोटाले से जुड़े डोरंडा केस में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की सजा सुनाए जाने के बाद पप्पू यादव का प्रेम उमड़ पड़ा है। कभी लालू के साथ राजनीतिक राह पर निकले पप्पू यादव आज भले ही जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हो, लेकिन लालू के मौजूदा हालात में पप्पू को परेशान कर दिया है। पप्पू यादव लालू यादव को सजा सुनाए जाने के बाद हाथ से पीड़ा में है। उन्होंने अपना दर्द बयां करते हुए कहा कि लालू यादव के साथ कई मामलों में जाती हुई है। सबसे दुखद पहलू यह कि परिवार भी लालू यादव के साथ खड़ा नहीं है। पप्पू यादव ने कहा कि इस वक्त उन्हें अपने घर वालों के साथ रहना चाहिए, वो अपने परिवार के साथ बहुत कम ही समय के लिए रह पाए हैं। साथ ही कहा कि मुझे नहीं लगता कि वह लालच में किए होंगे, वो भूल में सिग्नेचर कर दिए हुए होंगे या किसी ने करा लिया होगा।
और भी लोग हैं, और भी मामले हैं, लेकिन जो बीजेपी के विरोध में रहता है उसे खामियाजा भुगतना पड़ता है। बड़ी खबर, बिहार के युवाओं के लिए अच्छी खबर, बिहार में जल्द होगी चार हजार चार सौ तिरपन पदों पर भर्ती। जी हाँ, सरकारी नौकरी करने वालों के लिए खुशखबरी है, जहां बिहार में एक और बढ़िया अवसर सामने आया है। बिहार में रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जल्द ही राजस्व कर्मचारियों के लिए बम्पर भर्ती निकलने वाली है। इस बात की जानकारी बिहार राजस्व और भूमि सुधार मंत्री राम सूरत राय ने भागलपुर में परिषद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के क्रम में दी है। मंत्री ने बताया कि बिहार में जल्द ही रेवेन्यू एम्प्लॉयज के चार हजार चार सौ तिरपन खाली पदों को भरा जाएगा। इसके साथ ही इनके लिए अलग भी कैडर से बनाया जाएगा। बड़ी खबर, भारत में 12 से 18 साल के बच्चों को भी लगेगी कोरोना वैक्सीन, डीसीजीआई ने कोर्बेवैक्स को दी अंतिम मंजूरी। जी हां, भारत सरकार ने 12 से 18 साल के आयु वर्ग के लिए कोर्बेवैक्स वैक्सीन को अंतिम मंजूरी दी है। भारत के औषधि महानियंत्रक यानी कि डीसीजीआई ने 12 से 18 वर्ष के आयु के बच्चों के लिए बायोलॉजिकल के कोविड 19 वैक्सीन कोर्बेवैक्स का अंतिम स्वीकृति प्रदान कर दी है। आपको बता दें कि देश में कोरोना महामारी के खिलाफ टीकाकरण अभियान जारी है। ऐसे में भारत सरकार ने पिछले साल बायोलॉजिकल ई कोर्बेवैक्स को मंजूरी दी थी। हालांकि आज इसे डीसीजीआई की अंतिम मंजूरी भी मिल गई है। ये टीका 12 से 18 वर्ग के लाभार्थियों को दिया जाएगा। इससे पहले देश में केवल 15 से 18 साल या उससे ऊपर के लाभार्थियों को कोरोना वैक्सीन दी जा रही थी। बड़ी खबर, बिहार में अब कम्युनिटी वैक्सीनेशन का नया प्लान, कोरोना टीके से वंचित लोगों के तैयार होगी लिस्ट, आम सभा में पुकारा जाएगा ना। जी हाँ, कोरोना की लड़ाई में अब बिहार सरकार ने वैक्सीनेशन का नया प्लान बनाया है। अब कम्युनिटी वैक्सीनेशन के लिए आम सभा का आयोजन होगा। सरकार के इस नए प्लान से आम सभा में वैक्सीनेशन पर मंथन किया जाएगा। राज्य के अड़तीस जिलों में भी आम सभा को लेकर सरकार प्लानिंग कर रही है। इसके लिए राज्य के सभी जिलों में निगरानी के लिए भी कमेटी बनाई जाएगी। वार्ड स्तर पर टीकाकरण से कोरोना की लड़ाई और आसान बनाने को लेकर सरकार कम्युनिटी वैक्सीनेशन की तरफ बढ़ रही है। बड़ी खबर, बिहार में 24 फरवरी को बारिश का अलर्ट, दक्षिण पूर्वी भाग के पांच जिलों में बारिश के आसार, चार दिन बाद रात में बढ़ जाएगी गर्मी। जी हां, मौसम विभाग ने 24 फरवरी को राज्य दक्षिण पूर्व के पांच जिलों भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश का अलर्ट किया है। पूर्वानुमान है कि आने वाले चार दिनों में बिहार के मौसम में थोड़ा बदलाव हो सकता है। वहीं रात के तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि होगी, जिससे गर्मी का एहसास बढ़ जाएगा। मौसम विभाग का कहना है कि दिन और रात के तापमान के बीच का अंतर कम होने के बाद मौसम गर्म हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना टीकाकरण के लिए दौड़ेगी जागरूकता रथ, पंद्रह वर्ष से ऊपर वालों के वैक्सीनेशन को लेकर स्वास्थ्य विभाग की नई रणनीति। जी हाँ, कोरोना के दूसरी लहर में वैक्सीनेशन का असर देखने के बाद अब सरकार वायरस की लड़ाई और तेज करने जा रही है। वैक्सीनेशन में भाग रहे लोगों को अब चिन्हित कर टीका लगाया जाएगा।
इस दिशा में सोमवार को बिहार मिशन इंद्रधनुष के तहत टीकाकरण का नया प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है। कोरोना की लड़ाई में वैक्सीनेशन की जागरूकता को लेकर सात रथ रवाना किया गया है, जो शहर से लेकर गांव तक घूमकर लोगों का वैक्सीनेशन कराएगी। बता दें कि दूसरी लहर के बाद अब वैक्सीनेशन को लेकर काफी तेजी है। बिहार में पंद्रह वर्ष से ऊपर के सभी पात्र लोगों के टीकाकरण को लेकर बड़ी प्लानिंग की जा रही है। वैक्सीनेशन के लिए आम सभा के साथ अब जागरूकता रथ भी दौड़ाई जा रही है। बड़ी खबर, पांच राज्यों में चुनाव के बाद होगी जातिगत जनगणना, सीएम नीतीश ने कहा पूरी तैयारी हो गई है। जी हाँ, जातीय जनगणना को लेकर बिहार सरकार ने अपना निर्णय ले लिया है। राज्य सरकार अपने खर्च पर जातीय जनगणना कराएगी। इसको लेकर सीएम नीतीश विपक्ष के साथ मिलकर तैयारी कर रहे हैं। नीतीश कुमार इसको लेकर सर्वदलीय बैठक भी करने वाले हैं, लेकिन इसको लेकर लगातार हो रही देरी पर तेजस्वी यादव नीतीश कुमार पर भी दबाव बना रहे हैं। लेकिन कल नीतीश कुमार ने जातिगत जनगणना को लेकर बड़ा ऐलान कर दिया है। कल जनता दरबार कार्यक्रम के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मीडिया को बताया कि पांच राज्यों में चुनाव के बाद जातिगत जनगणना होने की पूरी संभावना है। हम लोग एक मत में हैं। निश्चित रूप से राज्य सरकार यह करना चाहती है। हमने इसको लेकर पूरी रणनीति बनाई है। अगली बड़ी खबर, राज्य के सभी जिलों में दो दो वृद्धाश्रम खोलने की कवायद फिर से शुरू, एजेंसी से मांगा गया आवेदन। जी राज्य के सभी जिलों में दो दो वृद्धाश्रम स्थापित व संचालित करने के लिए अब नए सिरे से एजेंसी की खोज शुरू हो गई है। इसके लिए नगर विकास एवं आवास विभाग ने मुख्यमंत्री वृद्धाजन आश्रय स्थल योजना के तहत इच्छुक एजेंसियों को आमंत्रित किया है। आपको बता दें कि हर जिले में 50-50 बेड की क्षमता के दो दो वृद्धाश्रम का संचालन होना है। विभाग ने इसके लिए पिछले साल भी निविदा आमंत्रित की थी। उस समय करीब 20 एजेंसियों ने आवेदन किया था। इसमें से 11 एजेंसियों का चयन भी किया गया था, मगर फिर कतिपय कारणों से निविदा रद्द कर दी गई थी। अब फिर से प्रक्रिया शुरू की गई है। बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट में फिर से फिजिकल सुनवाई शुरू, सिर्फ शुक्रवार को ही होगी वर्चुअल सुनवाई। जी हाँ, कल से पटना हाईकोर्ट में फिर से फिजिकल सुनवाई शुरू हो गई है। हालांकि सप्ताह में एक दिन शुक्रवार को वर्चुअल सुनवाई भी की जाएगी। पटना हाईकोर्ट परिसर में सुरक्षा व्यवस्था को पहले से सख्त कर दिया गया है। बता दें कि कुछ महीने पूर्व हाईकोर्ट के गेट नंबर तीन में प्रवेश करने के बाद गेट के पास लगे स्कैनर से गाड़ियों की जांच तो हो ही जाती थी। अब वकीलों के समेत अन्य आगंतुकों को सुरक्षा की दृष्टि से बनाए गए विशेष कमरे से होकर कोर्ट रूम की ओर प्रवेश मिल सकेगा। बड़ी खबर, देश में नई पेंशन स्कीम लागू करने की तैयारी, पंद्रह हजार से अधिक वेतन वालों को मिलेगा फायदा। जी हाँ, संगठित क्षेत्र के अंदर काम करने वाले वैसे कर्मी जिन्हें पंद्रह हजार रुपये से अधिक का मूल वेतन मिलता है, उनके लिए अब सरकार नई पेंशन योजना लाने पर विचार कर रही है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन इसकी तैयारी में है। पंद्रह हजार रुपये से अधिक मूल वेतन पाने वाले या कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे के तहत अनिवार्य रूप से नहीं आने वाले कर्मियों के लिए नई पेंशन योजना लाने पर विचार किया जा रहा है। सूत्रों की माने तो पीएफओ के सदस्यों के उनके योगदान पर अधिक पेंशन की मांग की है।
इसके बाद उन लोगों के लिए नई पेंशन योजना लाने का विचार किया जा रहा है जिनका वेतन पंद्रह हजार रुपये से अधिक है। बड़ी खबर, बिहार में आईएएस अधिकारियों का हुआ तबादला, एस सिद्धार्थ बने सीएम नीतीश के प्रधान सचिव। जी हां, बिहार के प्रशासनिक गलियारों से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। राज्य सरकार ने कई आईएएस अधिकारियों का तबादला किया है। उन्नीस सौ इक्यानबे बैच के आईएएस अधिकारी एस सिद्धार्थ को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नया प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है। खबर, बिहार में सैलानियों के लिए खुल गया जू सफारी, जाने टिकट शुल्क और नई गाइडलाइन। जी हाँ, राजगीर आने वाले सैलानी अब घने जंगलों के बीच जू सफारी का भी लुत्फ उठा सकेंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्यवासियों को यह तोहफा दिया है। नालंदा के राजगीर स्थित जू सफारी के लोकार्पण के बाद अब इसे आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। अब देश भर के सैलानी नेचर सफारी में घूमने का आनंद उठा सकेंगे। घर बैठे ही सैलानी इसके टिकट की बुकिंग करा सकते हैं। इसके लिए आपको Rajgir zoo safari dot in link पर क्लिक करना होगा। उसके बाद टिकट बुकिंग के विकल्प को चुनकर ढाई सौ रुपये का भुगतान करना होगा। पेमेंट होते ही टिकट की बुकिंग हो जाएगी। आपको बता दें कि जो सफारी आने वाले लोगों को किसी प्रकार के अस्त्र और ज्वलनशील पदार्थ ले जाने की मनाही है। वहीं यहाँ धूम्रपान पर भी पूरी तरह से प्रतिबंध लगाया गया है। इसके अलावा जो सफारी में गुटखा, पान मसाला, लाइटर और माचिस, खाना बनाना और मांसाहारी भोजन ले जाना, खेलकूद सामग्री, बैट बॉल, बैडमिंटन रैकेट, गुब्बारा भी ले जाने पर प्रतिबंध है। बड़ी खबर, बिहार होकर गुजरेगी डबल डेकर ट्रेन, जानिए किस रूट पर दो तला ट्रेन चलाने का प्रस्ताव। जी हाँ, रेलवे बिहार में जल्द ही डबल डेकर ट्रेन चलाएगी। पूर्व मध्य रेलवे और ईस्टर्न रेलवे ने रेलवे बोर्ड को यह प्रस्ताव भेजा है। रेल बोर्ड से मंजूरी मिलने के बाद ही पहली खेप में एक एक नई रेक बिहार और पश्चिम बंगाल को मिलेगी। रेल मंत्रालय को भेजे गए प्रस्ताव के अनुसार डबल डेकर ट्रेन के निचले तल्ले पर माल ढुलाई और ऊपरी तल्ले पर यात्रियों को बैठने की व्यवस्था होगी। आपको बता दें कि दिल्ली से हावड़ा के बीच डबल डेकर ट्रेन चलाने की कवायद शुरू की गई है। पूर्व मध्य रेलवे ने पटना बरौनी कटिहार के रास्ते और पटना किऊल के रास्ते डबल डेकर ट्रेन चलाने का रूट निर्धारित किया है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि लालू प्रसाद यादव को कोर्ट के द्वारा पाँच साल सजा सुनाए जाने का फैसला सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।